हेलो एवरीवन, एस्ट्रोलॉजिकल पर्पस के लिए अगर आपने कोई जेमस्टोन पहना है तो उसे किस किस सिचुएशन में रिमूव कर सकते हैं या करना चाहिए, इस बारे में आज हम बात करने वाले हैं। काफ़ी लोगों का एक क्वेश्चन होता है कि अगर आपने जेमस्टोन पहना हुआ है तो क्या ड्यूरिंग सर्टेन एक्टिविटीज़ आपको वो रिमूव कर देना चाहिए, जैसे नॉनवेज फूड का कंजम्पशन करते टाइम, या अगर आप अपने पार्टनर के साथ इंटीमेट मोमेंट स्पेंड कर रहे हैं, या अगर आप वॉशरूम जा रहे हैं। तो उन्हें लगता है कि इस टाइप की सिचुएशंस में जेमस्टोन को कहीं नेगेटिव एनर्जी ना मिल जाए, इस वजह से शायद उसे रिमूव कर देना चाहिए। तो इसका आंसर ये है कि ऐसी किसी भी एक्टिविटी के दौरान जेमस्टोन को रिमूव करने की ज़रूरत नहीं होती है, उसे कोई भी नेगेटिव एनर्जी नहीं मिलती है। द ओनली सिचुएशन जहां आपको अपना जेमस्टोन रिमूव कर लेना चाहिए इज़ कि अगर in case of an unfortunate incident, मान लिया कोई एक्सपायर हो जाते हैं और आपको वहाँ पे विजिट करना पड़ता है फॉर सम सेरेमनीज, तो उस टाइम पे आप अगर अपने घर पे ही जेमस्टोन को उतार के जाएं तो इट्स बेटर. और फिर जब वहाँ से वापस आ जाएं तो जस्ट टेक बाथ एंड उसके बाद आप जेमस्टोन को दोबारा धारण कर सकते हैं। उसके लिए किसी स्पेशल प्रोसीजर या मुहूर्त की ज़रूरत नहीं होती। ये तो एक ऐसा रूल था जहां आपको रिमूव कर ही लेना चाहिए अपना जेमस्टोन। उसके अलावा कुछ ऐसी कंडीशंस भी हैं जहां रूल तो नहीं है, लेकिन अगर आप चाहें तो रिमूव कर सकते हैं। It's based more on the practical perspective. जैसे अगर आप मान लिया वर्कआउट करते हैं, हैवी वर्कआउट जिम में जाके करते हैं, तो उस टाइम पे इफ़ यू वांट तो एक घंटा डेढ़ घंटा अगर आपने रिमूव कर भी लिया जेमस्टोन तो इसमें कोई हार्म नहीं है। जैसे ही आपका वर्कआउट कंप्लीट हो जाए तो वापस आके आप दोबारा पहन सकते हैं। ऐसे ही अगर आपका प्रोफेशन कुछ इस टाइप का है, फॉर इंस्टेंस डॉक्टर्स, तो उन्हें कई बार रिंग्स रिमूव करने की ज़रूरत पड़ जाती है, तो इसमें भी कोई इशू नहीं है। जैसे ही आपका काम पूरा हो जाए आप दोबारा उसे पहन सकते हैं। कभी कभी रिंग्स हमें क्लीनिंग के लिए भी उतारने की ज़रूरत पड़ जाती है, बिकॉज आफ्टर सम टाइम उसके नीचे कुछ डिपॉजिट्स इकट्ठे हो जाते हैं। तो उसके लिए भी अगर आप पाँच दस मिनट के लिए, पंद्रह मिनट के लिए रिंग को रिमूव कर लेते हैं और वापस पहन लेते हैं, वहाँ भी कोई इशू नहीं है। जेमस्टोन्स की क्लीनिंग कैसे करते हैं अगर आप ये जानना चाहते हैं and you want me to make a video on it, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। कुछ लोग ऐसा भी करते हैं कि दिन में तो पूरा टाइम जेमस्टोन को पहने रखेंगे, लेकिन रात को सोते टाइम उतार देते हैं। ये एक चीज़ है जो आपको अवॉइड करनी चाहिए, क्योंकि your gemstone works really hard उस एनर्जी को बिल्डअप करने के लिए। पूरा दिन वो ज़ीरो से लेके आपकी एनर्जी को बिल्डअप करता है, लेकिन जब रात में जेमस्टोन को रिमूव कर देते हैं फिर वापस धीरे धीरे एनर्जी घटनी शुरू हो जाती है। तो अगर ये रात को जेमस्टोन रिमूवल वाला प्रोसेस आप डेली बेसिस पे करते हैं, which is a significantly long time, means छः से आठ घंटे रोज़ उसे रिमूव कर देना, इसका मतलब जो इतनी मेहनत जेमस्टोन ने करी थी एनर्जी को ऊपर लाने के लिए, उसे हम कंप्लीटली ऊपर बढ़ने का मौका दे ही नहीं रहे हैं, बार बार वो नीचे आती रहती है। तो एक significant level of energy gain आपको कभी मिल ही नहीं पाएगा इस सिनेरियो में। सो, जहाँ तक हो पाए आप अपने जेमस्टोन को कंटिन्यूसली पहनिए, लॉन्ग ड्यूरेशंस के लिए पहनिए।
थोड़ा बहुत अगर बीच में गैप आ भी जाता है, जैसे एक घंटा, डेढ़ घंटा, या maybe couple of hours once in a while, that's okay. लेकिन जितना आप उसे in the long run continuity में पहन पाएंगे, उतना जेमस्टोन आपका रिजल्ट्स बेटर डिलीवर कर पाएगा। सो आई होप आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं ऐसी एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए bye and thank you for watching.